Hello friends, welcome back to Pi Study Circle. My name is Tabassum और आज की वीडियो का टाइटल और थंबनेल देखकर काफ़ी सारे एनआईओएस वाले स्टूडेंट्स समझ ही गए होंगे कि मैं यहाँ पर क्या बताने वाली हूँ। जी हाँ, यहाँ पर मैं बात करने वाली हूँ 10th और 12th के उन स्टूडेंट्स की जिनके प्रमोट होने के चांसेस खतरे में पड़ सकते हैं। हाँ जी, आपको पता है कि भाई अगर आप लोग प्रमोट किए गए, क्योंकि देखिए नंबर ऑफ कोरोना केसेस इतने ज़्यादा बढ़ रहे हैं, डे बाय डे इतने ज़्यादा बढ़ रहे हैं कि Exam लेना पॉसिबल है ही नहीं उस सिचुएशन में। तो Exam लेना बिल्कुल पॉसिबल नहीं है। 99.9% हम ये श्योर करके कह सकते हैं कि Exam आपके नहीं होंगे और आपको प्रमोट किया जाएगा। बट गाइस 100% हम उसको तब तक नहीं बोल सकते जब तक कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आ जाता। तो आपके प्रमोट होने के चांसेस हैं, बहुत अच्छे खासे चांसेस हैं, इस चीज़ को आप बिल्कुल टेंशन ना लें इस चीज़ की। लेकिन गाइस काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो अभी भी एक बहुत बड़ी मिस्टेक कर रहे हैं, तो उनके लिए मैं वीडियो लेकर के आ गई हूँ कि आपके प्रमोशन के चांसेस बिल्कुल ख़त्म हो सकते हैं अगर आप अभी भी ये मिस्टेक कर रहे हो, क्योंकि मेरा जो कमेंट सेक्शन है वो काफ़ी सारे इस तरीके के कमेंट से भरा भरा हुआ है जो मैं आपको यहाँ पर वीडियो में बताने वाली हूँ। सो गाइस इसी तरीके की अगर आपको लेटेस्ट अपडेट्स चाहिए, NIOS Board से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए आपको, you know latest updates भी चाहिए और साथ ही साथ आपको अपनी स्टडी भी करनी है, 10th की भी और 12th की भी, आपको सब्जेक्ट्स भी पढ़ने हैं, तो आप सबसे पहले चैनल को Subscribe करके रखें ताकि चाहे आपकी प्रमोशन की न्यूज़ हो या फिर कोई भी लेटेस्ट अपडेट्स हो या फिर आपकी स्टडी हो, प्रैक्टिकल हो, टीएमए हो, ये सारी की सारी चीज़ें आपको तुरंत से मिल जाएँ जो भी हमारे चैनल पर आपको अवेलेबल, जो भी अपडेट होता रहता है, अपलोड करते रहते हैं हम लोग। सो गाइस देखिए बात करते हैं, ये जो एक नोटिफिकेशन है काफ़ी सारे बच्चों ने देखा भी होगा, मैंने अभी थोड़े दिन पहले ही इससे लेकर रिलेटेड वीडियो बनाई थी। तो गाइस यहाँ पर मैं बात करने वाली हूँ Exam Fees की। जी हाँ, Exam Fees. और अभी भी मुझे देखकर बड़ा मतलब शौक लग रहा है कि काफ़ी सारे बच्चे यार कहाँ सो रहे हो आप लोग, इतने सारे स्टूडेंट्स अभी भी कमेंट करते हैं कि मेरी Exam Fees सबमिट नहीं हुई है, मैं क्या करूँ क्या ना करूँ। सो गाइस Exam Fees अगर आपकी सबमिट नहीं हुई है ना तो दुनिया की कोई ताकत ना तो आपको प्रमोट कर सकती है, ना ही आपको Exam देने में, अगर आपके बाई चांस Exam होते भी हैं तो आप ना Exam दे सकते हो, ना ही आप अगर प्रमोट होते हो जिसके खास अच्छे खासे चांसेस हैं तो आप प्रमोट भी नहीं हो पाओगे विदाउट Exam Fees. तो गाइस देखिए अभी थोड़े दिन पहले मैंने आपको ये नोटिफिकेशन शो किया था, थर्टीन फोर्थ को ये नोटिफिकेशन आया था और यहाँ पर जो आपकी you know Exam Fees देने की जो डेट थी उसको एक्सटेंड कर दिया गया था। मई जून 2021 के अंदर जिन बच्चों को पब्लिक Examination में बैठना था उनकी जो Exam Fees थी उसको एक्सटेंड करके एटीन्थ अप्रैल कर दिया था और बावजूद इसके काफ़ी सारे बच्चों ने तभी भी Exam Fees सबमिट नहीं की। सो गाइस यहाँ पर मैं आपको बता दूँ एटीन्थ अप्रैल के बाद वैसे तो ये डेट खत्म हो गई थी आपकी Exam Fees सबमिट करने की, लेकिन अब एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी मिली है कि आपकी जो Exam Fees है गाइस वो अभी भी सबमिट हो रही है। जी हाँ, जिन बच्चों ने Exam Fees सबमिट नहीं की है फटाफट से आप अपनी Exam Fees सबमिट कर दीजिए। एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी उन सब स्टूडेंट्स को मिली है तो आप अपनी Exam Fees ज़रूर सबमिट कर दें। तो Exam Fees सबमिट करने के लिए आपको मैं यहाँ पर दिखा रही हूँ, आप जब इस तरीके से Exam Fees सबमिट करेंगे तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपको जो है registration for June 2021 examination यहाँ पर आपको दिखा हुआ मिलेगा। सो गाइज यहाँ पर आप एनरोल कर सकते हैं, अपना एनरोल नंबर भरेंगे और फिर उसके बाद आपके सब्जेक्ट्स वगैरह खुल करके आ जाएंगे, तो आप अपनी Exam Fees सबमिट कर सकते हैं। ये जो पूरा process है गाइज Exam Fees सबमिट करने का, अगर किसी बच्चे को खुद से Exam Fees कैसे जमा करनी है, आप घर बैठे खुद फीस कैसे जमा करें ये जानना चाहते हो, तो थोड़े दिन पहले एक वीडियो अपलोड की थी, उस वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ठीक है, तो उसमें आप स्टेप बाय स्टेप खुद देख करके खुद अपनी Exam Fees सबमिट कर सकते हो, आपको कहीं बाहर जाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो वीडियो का link in the description box आप एक बार देखिए और घर बैठे आप आराम से जो है अपनी Exam Fees सबमिट करिए, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख लेना। सो गाइज अगर अभी तक आपने अपनी Exam Fees सबमिट नहीं की है तो आप इस तरीके से अपनी Exam Fees सबमिट कर सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा प्लीज़ शेयर करें ताकि उन बच्चों के पास ये वीडियो पहुँचे जिन्होंने अपनी तक अपनी जो अभी सोए हुए हैं, जिन्होंने अभी तक अपनी Exam Fees सबमिट नहीं की है। क्योंकि गाइज आपको पता है अगर आप प्रमोट होते हो, जिसके अच्छे खासे चांसेस है, आप देखो इतना ज़्यादा कंट्री की हमारी सिचुएशन ख़राब हुई पड़ी है, काफ़ी सारे ऐसे स्टेट्स हैं जहाँ पर you know गवर्नमेंट ने Exam को आ, मतलब बिल्कुल आ, वही कर दिया है, बच्चों को प्रमोट कर दिया है। कई सारे ऐसे स्टेट्स हैं जिन्होंने ऐसा फैसला लिया है, तो आपके प्रमोशन होने के चांसेस भी, प्रमोट होने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा हैं। आप जस्ट आप थोड़ा सा वेट करिए, मैं खुद आपके साथ ऑफिशियल नोटिफिकेशन डिस्कस करूँगी। जैसे ही इस तरीके की कोई भी you know लेटेस्ट अपडेट्स आती है कि भी हाँ आपको प्रमोट कर दिया गया है, आपको सबसे पहले वीडियो मिल जाएगी। इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस करके रखें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स भी मिले। और साथ ही साथ गाइज मैं बहुत सारे बच्चों से ये भी बोलती हूँ, मैंने पिछली वीडियो में भी आपके साथ डिस्कस किया था इस चीज़ को लेके, अपनी स्टडी मत अपनी स्टडी को बिल्कुल छोड़ना नहीं है आपको। 10th के बच्चे भी सुन लो, 12th के बच्चे भी, NIOS वाले स्टूडेंट्स बिल्कुल भी अपनी स्टडी को आप छोड़ेंगे नहीं। वन मंथ स्ट्रैटेजी का प्लान मैंने आपके साथ शेयर किया था, जिस पर आपका बहुत अच्छा मुझे रिस्पॉन्स देखने को मिला था। सो लेट्स स्टडी के नाम से मैंने एक वीडियो डाली थी, उसको आप एक, एक बार ज़रूर देखिएगा ताकि आपको स्टडी की मोटिवेशन मिल सके, साथ ही साथ अपनी एक महीने के अंदर आप किस तरीके से पढ़ाई कर सकते हैं वो भी आपको मोटिवेशन वहाँ से मिल जाएगी। तो उस वीडियो का लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी। ठीक है, तो पढ़ाई को एकदम से बिल्कुल नहीं छोड़ना है, थोड़ा थोड़ा आपको पढ़ना है, लेकिन हाँ आपके प्रमोशन के चांसेस अच्छे खासे हैं। जैसे ही आप प्रमोट होंगे आपको वीडियो मिल जाएगी। और फिर से मैं गाइज आपको यहाँ पर फिर से रिमाइंड करा दूं कि अभी भी Exam Fees आपकी सबमिट हो रही है, तो प्लीज़ अपनी Exam Fees यार सबमिट कर दो ताकि अगर आप प्रमोट हो तो आराम से घर बैठे प्रमोट हो जाओ। तो Exam Fees ज़रूर सबमिट कर लो और खुद कैसे सबमिट करनी है वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख लेना। बाकी हमारे चैनल पर आपको दिन में दो तीन वीडियोस आपके सिलेबस रिगार्डिंग भी मिल जाती हैं, जिस पर आपकी प्रैक्टिस क्लासेस चल रही हैं, तो उनको ज़रूर आप अटेंड करिए, हिंदी की, इंग्लिश की और डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स की, ताकि आपके सब्जेक्ट्स भी घर बैठे आराम से हो जाएँ तैयार। ठीक है, तो पढ़ाई रखनी है, जस्ट आप वीडियो सुनिए, लिखना कुछ नहीं है, सुनते रहेंगे तो टच में रहेंगे पढ़ाई के। वीडियो कैसी लगी है प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताना, अपने कच्चे पक्के सभी फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर करना। मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके जाना ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलती रहें। और गाइज इसके अलावा मेरा दूसरा चैनल है जिसका नाम है LEARN ENGLISH BY TABASSUM, तो उस चैनल पर मैं आपको पढ़ाती हूँ इंग्लिश, एक बार ज़रूर देख लेना। इस चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, वहाँ पर आपके इंग्लिश के chapters, you know line by line explanation, ये सारी की सारी चीज़ें चल रही हैं, रीडिंग सेक्शन, राइटिंग सेक्शन, आपके ग्रामर, मॉडल्स, तो आप वहाँ पर जाकर अपना इंग्लिश का सिलेबस, स्पेशली 10th और 12th स्टूडेंट्स का इंग्लिश का सिलेबस मैं वहाँ पर कवर करा रही हूँ, तो एक बार देख लेना, चैनल का link in the description box.
ठीक है। और गाइज अगर आपको पर्सनली हमसे जुड़ना है तो WhatsApp Group का आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, तो आप WhatsApp Group से भी हमसे जुड़ सकते हैं। कोई भी आपका डाउट हो तो आप वहाँ पर हमसे पूछ सकते हैं। So guys see you in the next video. चलिए Exam Fees ज़रूर सबमिट कर दीजिएगा, मैं फिर से आपसे कह रही हूँ, जिन बच्चों ने नहीं की है तो ज़रूर अपनी Exam Fees सबमिट कर दो भाई, ताकि आप प्रमोट हो तो आराम से हो जाओ। So see you in the next video, till then keep studying Pi Study. Thank you so much and good bye.